सभी को नमस्ते। Class 7th की Physics में जो चैप्टर हमने मोशन एंड टाइम शुरू किया था, आज उसके अंतिम टॉपिक को लिया है जिसका नाम है Distance Time Graph. देखिए ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट आपके लिए टॉपिक है, सिर्फ आपके लिए नहीं, आपके जो सीनियर्स हैं जिन्होंने 7th class में या जब भी उनको Graph की जानकारी दी जा रही थी, Graph के बारे में बताया जा रहा था, उसको ध्यान से नहीं पढ़ा है, तो वो किसी भी क्लास में हो उनके लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। इवन ऐसा भी होता है कि नाइन टेंथ में, इलेवेंथ में भी आने के बाद बच्चों की स्थिति ये होती है कि Graph बहुत अच्छे से नहीं जानते। सुना सुना है भाई, अगर इलेवेंथ तक आप पहुँचे हैं तो Graph सुने तो होंगे कम से कम, लेकिन किस तरह Graph से डील किया जाता है और Graph कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है इसको वो नहीं जान पाते। ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है उनके लिए अगर वो Graph के संग खेलना नहीं जानते, Graph को समझना नहीं जानते। ठीक है, देखिए बहुत सिंपल है Graph। Graph की ज़रूरत क्यों पड़ी? जैसे आपने अभी डिस्टेंस के बारे में पढ़ा, टाइम को समझा पिछले लेक्चर में, स्पीड को समझा, ठीक है। तो आपने देखा कि जैसे हमने एक एग्जांपल दिया था कि अगर आप अपने पिताजी के संग बाइक पर ट्रेवल कर रहे हैं, तो बाइक पर ट्रेवल करने वाली जो बात होती है, तो आपने ज़रूर देखा होगा, अगर आपके घर में कभी बाइक खड़ी रहेगी जब, तो खड़ी बाइक पे आपने देखा होगा या चलते समय भी देखा होगा, एक सुई सी बनी रहती है, वो सुई मूव करती है। जिस प्रकार आप भाई एक्सेलरेटर जानते होंगे, गाड़ी एक्सेलरेट करते हैं स्पीड बढ़ती है, और उसी एक्सेलरेटर, एक्सेलरेटर के कारण ही स्पीड बढ़ती घटती है, इतना तो आप जानते होंगे, एकदम जनरल सी बात है। जब स्पीड बढ़ती घटती है तो वही सुई, सुई जो है वो मीटर पे ऐसे घूमती है, ठीक है, वही सुई बताती है कि आप कितनी स्पीड पे चल रहे हैं। आप वहाँ पर देखेंगे तो किलोमीटर पर आवर यूनिट दी रहती है स्पीड की, कल इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस भी किया था, ठीक है। और नीचे आप देखेंगे तो एक मीटर बना होता है, उसको कहते हैं ऑडोमीटर, ठीक है। ऑडोमीटर का क्या काम होता है कि कितनी डिस्टेंस आपने अभी तक ट्रेवल की है, जब से आपने बाइक ली है कितनी ट्रेवल की है, वो उस पर लिखा रहता है, ठीक है। कुछ इस तरह लिखा रहेगा, देखिए हम आपको लिख के भी बताएँ। जैसे 4 डिजिट तक ले रहे हैं, अ, जीरो जीरो और टू जीरो किलोमीटर मान लीजिए कि इस तरह लिखा हुआ है, ठीक है। आप 5 किलोमीटर यात्रा करके आए, 5 किलोमीटर दूर मान लीजिए आपका स्कूल है, आप घर से स्कूल तक गए तो ये मीटर जो है स्कूल जब आप पहुँच जाएँगे तो कुछ इस तरह दिखाएगा। तो ये क्या था, इनिशियल, इनिशियल आप कितनी डिस्टेंस चल चुके थे। इनिशियल माने आरंभिक या प्रारंभिक आप कह लीजिए, प्रारंभिक, ठीक है ना, कि शुरुआत में कैसा था, जब शुरुआत हुई तो ये इनिशियल। और वहीं दूसरा 25 किलोमीटर, ये क्या है, ये फाइनल है, इसको क्या कहेंगे, अंतिम, ठीक। अब अगर आपसे कोई कह दे इन दो मीटर, जैसे हमने तो जिक्र कर दिया कि आपका स्कूल पाँच किलोमीटर दूर है, ठीक, लेकिन अगर आपको ना पता हो कि हमारा स्कूल मेरे घर से कितना दूर है, तो आप बाइक की सहायता से या कार से, जिसमें भी ऑडोमीटर की सुविधा हो, उससे ये पता कर सकते हैं। जैसे आप बाइक लेकर के अपने स्कूल, घर से स्कूल गए, घर से जब गाड़ी लेकर निकले तो आपने देखा कि अभी तक मैं इतनी डिस्टेंस चल चुका हूँ, ठीक। जब स्कूल पहुँचे तो अब मीटर बता रहा है कि आप अब तक इतनी डिस्टेंस चल चुके हैं। तो बहुत सिंपल है, अगर आपको ये जानना है कि मेरे घर से स्कूल तक की दूरी कितनी है, तो आप 25 किलोमीटर में से 20 किलोमीटर घटा, घटा देंगे तो आपको मिल जाएगा कि 5 किलोमीटर दूर है आपका स्कूल, ठीक है। फाइनल माइनस इनिशियल का फंडा रहा, बहुत लॉजिकल सी चीज़ है, ठीक है। अच्छा, अब इससे भी आप स्पीड निकाल सकते हैं। इतनी डिस्टेंस आप चले, 25 माइनस बीस जो कि रही 5 किलोमीटर, है ना। अगर मान लीजिए कि आपको समय लगा दो मिनट, मान लीजिए, इतनी तेज नहीं जाएँगे, लेकिन मान लीजिए दो मिनट लगा, ठीक। तो आप यहाँ क्या लिखेंगे, स्पीड के लिए क्या लिखेंगे आप, या और इसको थोड़ा सा ना अलग करते हैं, जिस तरह डिस्टेंस को मेज़र किया उसी तरह टाइम को भी करते हैं। आपने अपनी घड़ी से टाइम देखा, ठीक, कैसे देखा, मान लीजिए कि आपने, चलो घड़ी से ही देख लो, स्कूल का टाइम है सात अट्ठाईस पर आप अपने घर से चले थे ए एम, वो जाने दो, सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर आप अपने घर से चले थे। जब स्कूल पहुँचे तो टाइम था सात बजकर के तीस मिनट। तो कैसे निकालेंगे कि कितनी देर लगी घर से स्कूल पहुँचने में? भाई सात तीस पर पहुँचे हैं, सात अट्ठाईस पे निकले थे, सिंपल कैलकुलेशन है, seven thirty minus seven twenty eight, तो क्या हो जाएगा, दो मिनट।
दो मिनट लगा आपको, है ना। उसी फंडे से आपने डिस्टेंस को भी निकाला, उसी फंडे से टाइम को भी निकाल लिया, ठीक। तो स्पीड क्या हुई, स्पीड क्या हुई, फाइनल माइनस इनिशियल डिस्टेंस में और फाइनल माइनस इनिशियल टाइम में। तो पाँच किलोमीटर और दो मिनट, यानी आपकी स्पीड को अगर हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, फाइव किलोमीटर पर टू मिनट, यानी हर दो मिनट पर आप पाँच किलोमीटर की यात्रा कंप्लीट कर लेते हैं। लेकिन दो मिनट कहना उतना अच्छा नहीं लगता, तो हम इसको क्या कर देते हैं, two point five kilometre पर मिनट, ठीक है, ठीक है। ये किससे देख रहे हैं, डिस्टेंस को किससे देखते हैं, ऑडोमीटर। और जो आपकी स्पीड, जो सुई बनी रहती है, इस तरह से सुई जो है ऐसे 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 ट्रेवल करती है, है ना, वो जो होता है वो स्पीडोमीटर होता है। क्या होता है, स्पीडोमीटर, जो स्पीड बता रहा है आपकी, ठीक। अच्छा, लेकिन मेन फंडा अपना क्या है यहाँ, Graph को जानना। तो देखिए, अगर आपको है कि थोड़ी थोड़ी देर में, जैसे आप अगर बाइक से अपने घर से निकलें और हर पाँच मिनट पे, हर दस मिनट पे, या हर एक फिक्स टाइम इंटरवल, या थोड़ी थोड़ी देर पे ही सही, आपको देखना है कि आपकी स्पीड क्या रही या आप कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर चुके हैं। बेसिकली यहाँ Distance Time Graph की बात है, तो थोड़े थोड़े टाइम में अगर आपको देखना है कि अब हम कितनी डिस्टेंस चल रही है, अब कितनी चल रही है, अब कितनी चल रही है, तो इसका आप एक डाटा बना सकते हैं, एक चार्ट बना सकते हैं, ठीक है। उस चार्ट को हम Graph के जरिए ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। पूरा डाटा आप इस तरह लिखें कि दो मीटर एक मिनट में चले, फिर तीन मीटर अगले एक मिनट में चले, काफ़ी लंबा हो जाएगा। लेकिन Graph के जरिए आप दप-, बताएंगे तो एक काफ़ी अच्छा कंक्लूजन भी, उससे कई बातें निकाली जा सकती हैं, वो आप आगे पढ़ेंगे, आगे हम उसको बताएंगे। लेकिन Distance Time Graph की यहाँ जो बात है, अब Graph की बात शुरू करते हैं। देखो, Graph वैसे तो आपकी बुक में भी जिक्र किया है, बार Graph और पाई चार्ट, इस सब तरीकों से भी आप निकाल सकते हो, लेकिन यहाँ लाइन Graph की मेन हम बात करेंगे। अगर दो ऐसे लाइन खींच लें हम, ठीक ठीक, इसको कह दें y, इसको कह दें y डैश, इसको कहें x डैश और इसको कहें x, ठीक है। अच्छा देखो, कहाँ पर x डैश है, कहाँ पर y डैश है, कहाँ x है, कहाँ y है, इसको कैसे याद रखोगे? वैसे तो आप इसको अदल बदल कर सकते हो, ठीक है, लेकिन जो एक कन्वेंशन है वो यही है। कैसे याद रखेंगे? जैसे हमने याद रखा था, एक्स की बात है ना, डैश क्या है? डैश उल्टा है, डैश उल्टा है। एक्स की मेन बात करो तो हम दाहिने हाथ को सीधा हाथ कहते हैं, ज़्यादातर लोग दाहिने हाथ को सीधा हाथ कहते हैं। तो दाहिनी तरफ एक्स, बाईं तरफ एक्स डैश। हर कोई जीवन में ऊपर जाना चाहता है तो ऊपर वाई और नीचे वाई डैश, ठीक है, ऊपर आसमान नीचे पाताल, तो ऊपर वाई और नीचे वाई डैश। ये सीधा हाथ तो एक्स, उल्टा हाथ तो एक्स डैश, ठीक है। अभी फिलहाल इसमें और Graph में और चीज़ें हम बता सकते हैं, लेकिन आगे हो जाएगा, ठीक है। अब देखो Graph में प्लॉट कैसे करोगे। जैसे y की जगह आपने यहाँ पर डिस्टेंस को प्लॉट कर दिया, किसको कर दिया? ये एक बार चाहे आप अपनी कॉपी में बना लें या स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक। अब इसकी x डैश और ये सब की जगह हम देखो डिस्टेंस आपकी निगेटिव नहीं हो सकती, इसको क्या है ना निगेटिव कंसीडर किया जाता है, बाईं और निगेटिव लेते हैं, नीचे भी निगेटिव लेते हैं, तो इन दो की हमें आवश्यकता नहीं बहुत। अगर हम ऐसे मिटा दें और सिर्फ इतने को रखें तो भी हमारा काम चल सकता है। कैसे? हम ऊपर की तरफ डिस्टेंस को प्लॉट कर देंगे, ठीक, और नीचे को कर, नीचे इसको एक्स एक्सिस, देखो इसको कहते हैं ना, ये एक्स है, इसको कहते हैं एक्स एक्सिस, ठीक। ये वाई यहाँ पर लिखा था हमने, तो ये वाई एक्सिस हिंदी में कहते हैं वाई अक्ष, एक्स, एक्स अक्ष, ठीक, हिंदी में कहते हैं। अब देखो यहाँ प्लॉट करने में थोड़ी दिक्कत होगी तो इसको हम और लंबा कर ले रहे हैं। यहाँ पर क्या प्लॉट करना था? डिस्टेंस, ठीक है, प्लॉट कर लिया भाई। यहाँ पर क्या कर रहे थे? टाइम, कि कितना टाइम बीत, बीता है ना, उस हिसाब से हम डिस्टेंस को देख रहे हैं। अब एक बार जब हम Graph बनाएंगे ना तो आपको ज़्यादा फील आएगा, अभी फिलहाल थोड़ा चीज़ें बोरिंग लग रही होंगी। ये जो ये पॉइंट है ना, जहाँ से ये दोनों लाइंस शुरू हो रही हैं, एक तरह से आप मान सकते हैं, ये इधर ये इधर, इसको कहते हैं ओरिजिन।
ठीक है, ओरिजिन हिंदी इसकी हमें याद नहीं है, आप नेट पे सर्च कर सकते हैं। ठीक, अब देखो डिस्टेंस को हम किसमें मेजर करें, सबसे बढ़िया एसआई यूनिट में करो यार, मीटर में कर लो, क्या दिक्कत है। टाइम को किसमें करना चाहोगे, इसको भी एसआई यूनिट सेकंड में कर लो। ठीक, तो यहाँ ब्रैकेट में एस लिख दिया, कोई भी देखे इसको तो समझ जाए कि हाँ इन्होंने यहाँ मीटर में किया। अब बार बार यहाँ मीटर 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 लिखोगे अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ मीटर लिख दिया, अब क्लियर है कि इस पर सब मीटर में बात हो रही है। यहाँ सेकंड लिख दिया, अब क्लियर है कि यहाँ पर सेकंड में बात हो रही है। ठीक, अब देखो इस ओरिजिन को हम इधर खसका दे रहे हैं, ओरिजिन वर्ल्ड को। ठीक है, देखो ये तो जैसे जीरो हो गया, एक सेकंड को हमने यहाँ पर लिख दिया कि एक सेकंड पे क्या हुआ वो यहाँ पर देखो प्लॉट करते ही जा रहे हैं बल्कि तीन चार पाँच छः सात और आठ जनवरी, हाँ आठ। ठीक, अब डिस्टेंस को ऐसा करते हैं, दो दो के गैप पे बढ़ाते हैं, जैसे दो चार छः आठ दस। ठीक है, इस तरह से हमने ये नंबर्स प्लॉट कर दिए। ठीक है, अब देखो जैसे मान लो कोई एक रीडिंग आपके पास हो पहले से, डिस्टेंस और टाइम का इस तरह से आपके पास डाटा है पहले से, ठीक है ना। जैसे आपने डिस्टेंस चली एक सेकंड में दो मीटर, ये मीटर में है यहाँ और ये सेकंड में है। ठीक, दो मीटर चली, या जीरो से शुरू करते हैं, जीरो मीटर चली जीरो सेकंड में, कोई समय नहीं बीता, आप खड़े थे एकदम, एक सेकंड लगा आपको दो मीटर चलने में। ठीक, फिर अगले एक सेकंड में एक और दो मीटर आप चल गए, मतलब टोटल कितना चल गए, चार मीटर। पहले एक सेकंड में दो मीटर चले, फिर अगले, अगला एक सेकंड बीता, जब अगला एक सेकंड जब बीता तो फिर दो मीटर चल गए, तो टोटल कितना चले, चार मीटर। समय टोटल कितना बीत गया, दो सेकंड, क्योंकि एक सेकंड तो बीत चुका था और अगला एक सेकंड भी बीता। ठीक, फिर तीन सेकंड छः मीटर, ठीक, इस तरह से। अभी इतने पे ही प्लॉट करके देख लो। एक हो गया जीरो कॉमा जीरो, एकदम ओरिजिन पे, मतलब जब तुम खड़े हो, कोई समय नहीं बीत रहा और कहीं तुम चलो भी नहीं रहे। दो मीटर चले जब एक सेकंड बीत गया। इस पॉइंट को देखो लिखते ऐसे हैं, जैसे इसको, इसको हमने बताया ना, यहाँ ब्रैकेट में इसको लिख भी लो, एक्स एक्सिस ये हुई, वाई एक्सिस यहाँ पर लिख दे रहे हैं ये हुई। एक बात और, एक्स एक्सिस इसको कहेंगे, वाई एक्सिस इसको कहेंगे, और ये दो एक्सिस हैं तो इसको एक्सेसेस कहते हैं, एक्सेस, ऐसा एक्सेस, एक्स के बाद ई लग जा रहा है, जहां एक्सिस ऐसे लिख रहे थे ए एक्स आई एस, ये सिंगुलर है, और ए एक्स ई एस प्लूरल है, ठीक, एक वचन बहुवचन वाली बात, ठीक हो गई बात। अच्छा, लिखते कैसे हैं, तो देखो बहुत सिंपल है, ए बी सी डी पढ़ा होगा, इंग्लिश अल्फ़ाबेट है ना, उसी तरह यहाँ भी प्लॉट करते हैं। पहले एक्स आता है कि वाई आता है, एक्स आता है, तो पहले एक्स को लिखते हैं फिर वाई को लिखते हैं। एक्स एक्सिस पे क्या है, टाइम है, तो पहले क्या लिखा जाएगा, टाइम लिखा जाएगा। यानी एक सेकंड बीता तो दो मीटर चल गए, यही ना हुआ, एक सेकंड बीता दो मीटर चल गए, है ना। दो सेकंड बीता चार मीटर चल गए, तीन सेकंड बीता छह मीटर चल गए। ये तीन पॉइंट्स मिल गए हमको, क्या मिल गए, पॉइंट्स मिल गए। भाई पॉइंट आप जानते होंगे, बना लीजिए पॉइंट। एक पॉइंट ये भी तो था जीरो कॉमा जीरो, भाई यार भूल गए, जीरो है बेचारा तो भूल जाओगे उसको, ये जीरो ये हो गया, ठीक। वन कॉमा टू कहाँ होगा, ये वन किसको दिखा रहा है, एक्स वाले को, तो एक्स में यहाँ वन ये हो गया, ठीक है। टू किसको बता रहा है, वाई को बता रहा है, तो टू वाई का, वाई का टू और वन एक्स का। अब ये देखो, यानी कि एक्स एक्सिस में एक कदम चले, वाई एक्सिस में दो कदम चले, ठीक। तो ये यहां कहीं आ गया, आ गया कि नहीं आ गया, ये पॉइंट, पॉइंट को ध्यान से देखो, ये पॉइंट। अगला क्या है, दो सेकंड बीता चार मीटर चल गए, यानी एक्स एक्सिस में एक्स एक्सिस में दो पर, ठीक है, यहाँ पे, और वाई में, वाई में चार, तो वाई में चार यहाँ आ गया, ठीक, यानी यहाँ तक आए और यहाँ तक आए, तो टोटल कैसे चले, दो, दो कदम इधर चले और फिर चार कदम ऊपर उठा लिए, तो यहाँ तक आ गए, आ गए ना। बात समझ पा रहे हो कि नहीं? आप इस पे चाहे सर्कल ऐसे बना लीजिए, ठीक, सर्कल बना लो। फिर तीन सेकंड बीता और चार छः मीटर चल गए, यानी x की जगह तीन, y की जगह छः, यानी तीन कदम x में चले और छः कदम y में चले, छः कदम y में चले, तो कहाँ आ गए, यहाँ आ गए। इसको देखो इस तरह भी आपकी बुक में बनाया है कि आप डॉटेड करके इस तरह बढ़ सकते हैं, ठीक ठीक। तो ये अब जो है तीन पॉइंट्स आपको मिल गए, तीन क्या चार मिल गए ना, ओरिजिन फिर भूल गए ओरिजिन, ये भी है एक। अब क्या करो, अब ये इतने पॉइंट मिल गए तो एक लाइन बना दो जो इन सबको जोड़ रही हो, ठीक है। ये लाइन बन गई, क्या बन गई, लाइन बन गई, समझ गए। यही हो गया Graph, यही हो गया Graph. इसी तरह आप तमाम अगर आपके पास डाटा हो तो आप Graph को बना सकते हैं। और अधिक डाटा अगर हो, जैसे देखो ये आगे लाइन नहीं है, ऐसे नहीं, यहाँ तक ये बना दिया हमने इस पॉइंट तक। अब ये क्या था, आप अगर थोड़ा सा ऑब्जर्व करने की कोशिश करें तो पाएंगे कि हर एक सेकंड बीतने पर, हर एक सेकंड बीतने पर हम दो मीटर चल रहे हैं, क्योंकि देखो दो सेकंड बीता तो चार मीटर हो गए, तीसरा सेकंड भी बीत गया तो छः मीटर हो गए, यानी हर एक सेकंड में हम दो मीटर चल रहे हैं, ठीक। हर एक सेकंड बीत रहा है दो मीटर चल गए, फिर एक सेकंड बीता फिर दो मीटर चल गए, यानी हमारी स्पीड बढ़ नहीं रही है, स्पीड हमारी सेम है। तो इसका क्या मतलब हुआ, हम एक सेम स्पीड पे चल रहे हैं, क्योंकि हमने पिछले दिन लिखवाया था स्पीड क्या है, rate of change of position of an object is called speed, यानी स्थिति परिवर्तन की दर चाल कहलाती है। तो जब स्थिति में परिवर्तन एक नियत हो रहा है, उसकी कोई दर नहीं है, तो वेलोसिटी यहां पर क्या है, कांस्टेंट है, मानी नियत है, एक, एक फिक्स, फिक्स वेलोसिटी है उसकी, फिक्स स्पीड है, वेलोसिटी मत बोलो, फिक्स, फिक्स स्पीड है उसकी, कांस्टेंट है, ठीक, बदल नहीं रही है स्पीड, समझ पा रहे हैं आप? मतलब अगर आपने, अब देखो बाइक से फील लो, क्योंकि कम उम्र में भी बच्चे स्कूटी बाइक ये सब बड़ा जानते हैं, बचपन से शौक होता है। आप मान लो कि स्कूटी ही है, एक्सेलरेटर आपने अगर चलाया नहीं होगा, पिताजी को ही देखा होगा, एक्सेलरेटर वो बढ़ाते हैं तो और तेजी से गाड़ी भागती है, भागती है ना, तभी आपको कहते हैं, अरे यार जरा और एक्सेलरेट करो, जरा हवा लगे, क्या धीमे धीमे चल रहे हो, हेलमेट पहन के गाड़ी चलानी चाहिए, ठीक। तो एक्सेलरेट करते हो तो गाड़ी तेज होती है, स्पीड बढ़ाओ, कहते हैं ना स्पीड बढ़ाओ, एक्सेलरेटर खींचो, स्पीड बढ़ाओ। अगर आप एक्सेलरेटर को एक फिक्स उस पर रखें, जैसे इतना मोड़ा और फिर रुक गए, तब एक फिक्स स्पीड पर डग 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 चलते रहोगे, उसको और ऐंठोगे तो तेज होगी। अब उस पर रुक जाओगे तो उतने ही तेजी से डग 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 चलते रहोगे, मतलब समझ पा रहे हो? तो एक फिक्स स्पीड पे चल रहे हो। यहाँ भी क्या स्थिति है कि एक फिक्स स्पीड है, हर एक सेकंड बीत रहा है, दो मीटर पे चल रहे हैं, तो हमारी स्पीड क्या कहलाएगी? हर एक सेकंड में दो मीटर है, यानी टू मीटर पर सेकंड हमारी हो गई स्पीड। ये क्या है? फिक्स है, फिक्स है। कल जो एवरेज वाली बात कर रहे थे उसमें क्या था, बार बार बदल भी रही थी, बढ़ घट बढ़ घट। लेकिन ये अभी फिलहाल जो डाटा आपको मिला हुआ है, जिस पर आपने Graph बनाया है, उसमें आप देख रहे हैं कि हर एक सेकंड में दो मीटर चल रहे हैं, यानी स्पीड जो है वो फिक्स है, पूरे टाइम दो मीटर पर सेकंड थी, पूरे टाइम, ठीक। अच्छा, अगर और डाटा होता, अगर मान लो होता कि इसके आगे भी दिया होता, यहाँ लिख देते हैं, यहाँ लिख देते हैं, जैसे ये डिस्टेंस दी हुई है, डिस्टेंस चलो डी से कर दे रहे हैं, और ये टाइम दिया हुआ है, ठीक। तीन सेकंड के बाद चौथा सेकंड बीता तो यहाँ जो दो दो मीटर भाग रहा था चार मीटर भाग गया, चौथा सेकंड बीता और चार मीटर चल गए, यानी टोटल दस मीटर चल गए, ठीक है, ठीक है ना। तो एक पॉइंट क्या मिल गया आपको बताइए, टेन कॉमा फोर की four comma ten? Four comma ten. कैसे? क्योंकि टाइम को एक्स एक्सिस में प्लॉट किया है, पहले एक्स आता है, एक्स कॉमा वाई, ऐसे हम पॉइंट को लिखते हैं। नहीं बात क्लियर हो रही है, वीडियो में वापस जाइए, फिर देखिए, बार बार उस चीज को बात को अपने मन में घुमाइए। क्या पॉइंट मिला?
चार सेकंड बीता, दस मीटर चल चुके अब, ठीक। तो पॉइंट कहाँ मिलेगा? चार यहाँ चल लिए एक्स एक्सिस में, दस यहाँ चल लिए, ऐसा, और चार ये, ठीक। ये पॉइंट बना, ये पॉइंट बना। और Graph खींचते हैं, यहाँ तक तो खींच ही चुके हैं। अब देखो कैसे मिलाओगे इसको, ऐसे मिलाए, कैसे मिलाओगे, एक बार और मिलाते हैं, लाओ, ऐसे मिलाया। अब एक चीज देख रहे हो, अभी तक यहाँ क्या था, ये एक सीधी लाइन में बढ़ रहा था। आपने अचानक से जब स्पीड बढ़ा दी, अब स्पीड क्या कर दी, इस पॉइंट के हिसाब से आपकी स्पीड क्या हो गई, चार मीटर पर सेकंड, यही ना स्पीड हो गई। क्या हो गई, क्योंकि चार सेकंड बीता और आप टोटल दस मीटर, सॉरी हाँ सही है, एक सेकंड बीता, जैसे तीन तक था तो छः छः मीटर चले रहे, अब चौथा सेकंड जब कंप्लीट हो गया तो आप दस मीटर ट्रेवल कर चुके थे, यानी दस minus six, ten minus six कितना हो गया, फोर, और एक सेकंड बीतता था यानी फोर मीटर पर सेकंड। अब आपकी स्पीड बढ़ गई है ना। आप यहाँ पे भी देख रहे हैं क्या हुआ, यहाँ पर स्पीड ये बढ़ी, डिस्टेंस काफ़ी तेज़ी से, काफ़ी तेज़ी से ये जो है ऊपर आया। यहाँ देखो ये सीधी लाइन चल रही थी, डग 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 डग, अचानक से ऊपर हो गया, समझ रहे हो। तो ये भी आपको थोड़ा फील आ गया, ये भी Graph है, उस पहले भी Graph था, अब भी Graph है, ठीक। तो हमें लगता है अभी फ़िलहाल के लिए, इस क्लास के लिए, सेवेंथ क्लास के लिए Graph आपने काफ़ी समझ लिया है, ठीक है। फिर एक बार इसको रिवाइज करिए, खुद घर में Graph बनाने की कोशिश करिए, ठीक है। या अपने घर में किसी बड़े भाई बड़ी बहन किसी से आप परामर्श ले सकते हैं, सीख सकते हैं कि आपको पता है Graph क्या होता है, ज़रूर आपको बताएंगे, ठीक है। आप अपने स्कूल में जानिए उसके बारे में, कोचिंग में पूछिए, ट्यूशन में पूछिए, कहीं अगर जाते हो किसी के पास, ठीक है। चलिए भाई, तो चैप्टर आज यहीं ख़त्म होता है, लास्ट टॉपिक था। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ और फिर अगले वीडियो में कुछ नया जानेंगे। धन्यवाद।